अब अर्जुन का एक सवाल आता है फिर कि तो परमात्मा की शरण को कौन ग्रहण करता है? तो भगवान कहते चार प्रकार के पुण्य आत्मा ही परमात्मा की शरण को ग्रहण करता है। कौन से? सबसे पहले है आर्त। आर्त माना जो पीड़ित है, विपदा ग्रस्त है, या जो बीमारी में है, बहुत तकलीफ में, कष्ट में है। तो बीमारी के समय, कष्ट के समय कौन याद आता है? सिर्फ भगवान याद आते हैं। और उस समय जब भगवान को भी याद करते हैं ना, तो बहुत दिल से याद करते हैं और उसकी शरण में ही अपने आप को ले जाते हैं कि हे प्रभु, अब आपकी शरण में, अब आप ही मेरे दुख, तकलीफ, विपदा, पीड़ा को खत्म करो। तो उस समय वह सच्चे दिल से प्रभु की शरण में आते हैं। दूसरे प्रकार के लोग हैं अर्थार्थी, यानी जो लाभ चाहने वाले हैं, जैसे बिजनेसमैन के दुकान पर जाने से ही सर्वप्रथम भगवान को याद करते हैं, इसी इच्छा के साथ कि भगवान आज मेरी सर्व मनोकामनाएँ पूर्ण करे, और सच्चे दिल से जैसे भगवान की शरण में अपने आप को कर देते हैं। तीसरे प्रकार के लोग हैं जिज्ञासु, जो ज्ञान की जिज्ञासा रखते हैं, जो बहुत कुछ जानना चाहते हैं, और उस समय वो अपनी बुद्धि को ईश्वर की शरण में ले जाते हैं ताकि वो ज्ञान को अच्छी तरह से बुद्धि से समझ सके। और चौथे प्रकार के लोग हैं ज्ञानी पुरुष, अर्थात जो आध्यात्म को यथार्थ जानना चाहते हैं कि धर्म से, ज्ञान से भी ऊपर आध्यात्म क्या है, वास्तविकता क्या है, यथार्थता क्या है, सत्य क्या है, उस सत्य को समझने में जैसे अपने आप को ईश्वर की शरण में कर देते हैं। तो ये चार प्रकार के लोगों को भगवान ने कहा पुण्य आत्मा है, क्योंकि उस समय वो सच्चे दिल से ईश्वर की शरण को ग्रहण करते हैं। आर्त, अर्थार्थी, जिज्ञासु और ज्ञानी पुरुष। फिर भगवान अर्जुन से कहते हैं, निस्संदेह ये सब श्रेष्ठ भाव वाले ही है। ये चारों प्रकार के लोग श्रेष्ठ भाव वाले ही है, परंतु परमात्मा को सबसे प्रिय कौन है?
तो भगवान कहते हैं कि निसंदेह सभी श्रेष्ठ भाव वाले ही है, परंतु जो परम ज्ञानी और परमात्मा प्यार में समाये हुए हैं, जो ईश्वर से अत्यंत प्यार करते हैं और उसके प्यार में जो समा जाते हैं, खो जाते हैं, वह सर्वश्रेष्ठ है। भगवान को कौन प्रिय लगते हैं? जो ज्ञानी भी है और साथ ही साथ परमात्मा प्यार में समाये हुए, खोए हुए, वो सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि मैं उसे अत्यंत प्रिय हूँ और वह मुझे अत्यंत प्रिय है। भगवान कारण भी बताते हैं कि वो क्यों सर्वश्रेष्ठ है, क्योंकि मैं उससे अत्यंत प्रिय हूँ और वो मुझे अत्यंत प्रिय है, उसे मैं अपने समान मानता हूँ। कितना रिगार्ड भगवान भी ऐसी आत्माओं का करते हैं। वैसे भी दुनिया में कहा जाता है कि प्यार से ही प्यार बनता है। अगर एक के हृदय में प्यार हो और दूसरे के हृदय में स्वार्थ हो तो वो संबंध कभी निभ नहीं सकता है। परंतु लव बिगेट्स लव, प्यार से ही प्यार मिलता है, आदान प्रदान है ये। तो जो मनुष्य परमात्मा से प्यार करते हैं और उसके प्यार में समाये हुए हैं, तो जरूर है भगवान भी उनसे प्यार करते हैं। और सिर्फ प्यार नहीं करते हैं, लेकिन ऐसी आत्माओं का भगवान भी रिस्पेक्ट रखते हैं, वो अपने समान उनको समझते हैं। कितना बड़ा ऑनर है ये। और क्यों समान समझते हैं? तो भगवान कहते हैं क्योंकि वह निश्चय बुद्धि होकर मेरी मत में स्थित रहता है। भगवान जो श्रेष्ठ मत देता है, उस श्रेष्ठ मत पर ही हर कदम वो उठा करके चलता है, और वो भी निश्चय के साथ। वो बहुत जन्म के अंतिम जन्म में मेरी शरण में आ जाते हैं। ऐसा महात्मा अत्यंत दुर्लभ है। कितना सुंदर भगवान उन आत्माओं का रिस्पेक्ट रिगार्ड रखते हुए, उनको अपने समान मानते हुए कहते हैं, बहुत जन्म के अंतिम जन्म में ऐसा कोई महात्मा जो दुर्लभ, अत्यंत दुर्लभ है। हर कोई ऐसी स्थिति में नहीं होते हैं।
और वो भाग्यशाली है। वो कहानी याद आती है कि एक बार नारद जी घूमते घूमते भगवान के पास पहुँच गए और भगवान के हाथ में एक डायरी को देखा। नारद जी ने बड़ी जिज्ञासावश पूछा कि प्रभु, आपके हाथ में डायरी? तो भगवान ने कहा, हाँ, ये मेरी खास डायरी है। नारद जी ने सोचा, ज़रूर खास डायरी में खास बातें लिखी होगी। पूछा, भगवान, इसमें क्या लिखा है? तो भगवान ने कहा, इसमें कुछ नाम लिखे हैं। तो नारद जी ने पूछा, किसके नाम लिखे हैं? तो भगवान कहते हैं, इसमें मैंने उनके नाम लिखे हैं जो भक्त मुझे बहुत याद करते हैं। तो नारद जी बड़े प्रसन्न हो गए कि हे प्रभु, मेरा नाम तो सबसे पहला नंबर होगा, क्योंकि मेरे जितना तो आपको कोई याद नहीं करते हैं। भगवान ने भी मुस्कुराकर कहा, तेरा नाम सबसे पहला नंबर, तेरे जितना तो कोई मुझे याद नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी नारद जी को तसल्ली नहीं हुई। कहा, मैं डायरी देख सकता हूँ? कहा, देख लीजिए। देखा तो सचमुच खुद का नाम सबसे पहला नंबर था। आगे देखने लगा, भगवान ने किस किस के नाम लिखे हैं। ढूँढने लगा कि इस डायरी के अंदर हनुमान जी का नाम कहाँ लिखा है। देखा तो सारी डायरी में भगवान ने हनुमान जी का नाम ही नहीं लिखा था। अब नारद जी का तो काम था जलाना, डायरी भगवान को दी और ढूँढने निकले हनुमान जी को। तो देखा कि हनुमान जी एक वृक्ष के नीचे बैठकर भगवान का नाम ले रहे थे। वहाँ पहुंचकर नारद जी ने कहा, ये ढोंग सब बंद करो। कहा, क्यों? तो नारद जी ने कहा, मैं अब भी भगवान के पास होकर के आया हूँ और वहाँ भगवान के पास एक डायरी थी जिसमें भगवान उनके नाम लिखते थे जो उनको बहुत याद करते हैं, और सारी डायरी में आपका नाम ही नहीं था। अब हनुमान जी कोई जलने वालों में से थोड़ी थे। उन्होंने नारद जी से कहा कि मैं डायरी में नाम लिखवाने के लिए थोड़ी याद करता हूँ, मैं तो उनके दिल में रहता हूँ। नारद जी क्या कहते, वहाँ से पुनः चले, घूमते घूमते फिर भगवान के पास पहुँच गए। तो भगवान के हाथ में एक छोटी सी डायरी थी। नारद जी ने जैसे देखा तो भगवान से कहा, भगवान ये डायरी तो अलग लग रही है। तो भगवान ने कहा, ये मेरी पर्सनल डायरी है। नारद जी ने पूछा, पर्सनल डायरी में क्या लिखा है? तो भगवान ने कहा, इसमें भी कुछ नाम लिखे हैं। नारद जी ने बड़ी जिज्ञासा के साथ पूछा कि भगवान इसमें किसके नाम लिखे हैं? तो भगवान ने कहा, इसमें उनके नाम लिखे हैं जिनको मैं बहुत याद करता हूँ।
नारद जी ने कहा, आप भी याद करते? कहा हाँ, कुछ आत्माएँ जो मुझसे बहुत प्यार करती है, उनसे मैं भी बहुत प्यार करता हूँ, वो मुझे अत्यंत प्रिय है, इसलिए मैं उनको याद करता हूँ। तो नारद जी ने सोचा, देखे तो सही क्या क्या लिखा है इसमें, किसके नाम लिखे हैं। तो भगवान से डायरी मांगी, देखा तो हनुमान जी का नाम सबसे पहला नंबर था और सारी डायरी में नारद जी का नाम ही नहीं था। भावार्थ ये कि दुनिया में भगवान को याद करने वाले बहुत हैं, लेकिन भगवान जिसको याद करे वो कोटों में कोई कोई में भी कोई विरला है। और भगवान किसको याद करते हैं? जो सच्चे दिल से उनको याद करके उनके प्यार में समाये हैं और जो उसकी शरण ग्रहण किए हुए हैं, उसको संपूर्ण रूप से जान करके, यथार्थ रूप से जान करके, वो कोटों में कोई कोई में भी कोई विरला है। ऐसा अत्यंत दुर्लभ महात्मा जो है, जो भगवान को भी प्रिय है और भगवान उसको प्रिय है, उसे भगवान अपने समान मानते हैं, क्योंकि वो निश्चय बुद्धि होकर के भगवान की श्रेष्ठ मत का जीवन में आचरण करते हैं। ऐसी आत्माएँ भगवान को अति प्रिय है। कितने होंगे? बहुत कम। हमें ये देखना है अपने आप को कि मैं कौन सी डायरी में हूँ। जो भगवान को याद करे वो, या जिसको भगवान ने याद किया वो। शायद यही समझती हूँ आप सब भगवान की उस छोटी डायरी में होंगे। तभी आज समय निकाल करके अवसर मिला है उनकी बातें सुनने का। भाग्यशाली हो।